खंडवा में पाला गिरने से बर्बाद हुई फसल का किसानों को मुआवजा दिलाने के लिए पूर्व शिक्षा मंत्री विजय शाह जिला पंचायत पहुँचे। यहाँ उन्होंने किसानों के साथ प्रभारी कलेक्टर डी के नागेंद्र को नष्ट हुई अरहर की फसल का नमूना दिखाया और किसानों के खेतों के सर्वे करने की मांग की। अत्याधिक ठंड पड़ने से खालवा ब्लॉक के ग्राम दिदमदा, दामनिया, बाकारजून, चाकरा सहित अन्य गाँवों में किसानों की तुअर की फसल बर्बाद हो गई है। किसानों की समस्या लेकर पूर्व मंत्री और हरसूद विधायक विजय शाह जिला पंचायत सीईओ और प्रभारी कलेक्टर डी के नागेंद्र के पास पहुँचे। उन्होंने अधिकारी को फसल दिखाते हुए कहा कि किसानों को उचित मुआवजा देने की मांग की। किसानों की ओर से मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम ज्ञापन भी दिया गया। वहीं प्रभारी कलेक्टर ने किसानों के ज्ञापन पर तत्काल कार्रवाई करते हुए एसडीएम हरसूद को गांवों में सर्वे के निर्देश दिए। मीडिया से चर्चा के दौरान शाह ने कांग्रेस को लेकर कहा, लंगड़ी सरकार वह चला रहे हैं, देखते हैं कितने दिन चलती है। भावांतर योजना को कृषि मंत्री सचिन यादव द्वारा बीजेपी के जेब भरने की योजना बताए जाने के सवाल पर शाह ने कहा कि अभी कृषि मंत्री ने विस्तार से इस योजना को नहीं समझा होगा, ये अच्छी योजना है।
में जीतने की धन्यवाद देने के लिए दिदमदा, दावना, बकारजुन, चाकरा, पारगुलाई, झिरपा जब गया तो लोगों ने जो पाला पड़ने से उनकी जो खास करके दालें हैं, अरहर की दाल, उस पर जो पाला पड़ करके पूरे खेत सफ़ेद हो गए और पूरे झाड़ जल गए। उन्होंने वो समस्या मुझे बताई थी। आज मैंने कलेक्टर महोदय के पास उन किसानों को बुलाकर भी उनकी फसलों के नमूने हर खेत में जाकर के उनके फोटोग्राफ्स के साथ जाँच के लिए निवेदन किया है कि वनवासी और वनग्राम के जो लोग हैं, बड़ी मेहनत और मजदूरी करके किसी तरह तुअर उगाने की कोशिश करी थी, आज वो पूरे बर्बादी के कगार पर पहुँच चुके हैं। तत्काल इसकी जाँच करवाएँ और जो भी राहत की राशि है वो इनको मदद करने का हमने आज यहाँ कलेक्टर महोदय से निवेदन किया है। भावांतर योजना के विस्तार में जाकर के या तो मंत्री जी ने अभी समझी नहीं है, उन्हें सरकार उनकी है, जनता ने जनाधार तो उनको भी नहीं दिया है, लंगड़ी सरकार वो चला रहे हैं, देखते हैं कितने दिन चलती है। लेकिन जो अच्छी योजना है उसको लागू करना चाहिए, अगर कुछ सुधार की आवश्यकता है तो सुधार करना चाहिए, ये उनका अधिकार है।
माननीय कुंवर विजय शाह विधायक जी हरसूद ने अभी जो है ज्ञापन दिया है और खालवा क्षेत्र से काफ़ी किसान साथ में भी आए हैं। कुछ अरहर फसल को लेकर भी हमको दिया है और हमने अभी एसडीएम हरसूद को और डीएफओ साहब को हमने अभी अनुरोध भी किया है कि एक बार संयुक्त सर्वे करके एक रिपोर्ट हमें दे और आरबीसी छः चार के तहत जो है ऑलरेडी उसमें मुआवजा का प्रावधान भी है, तो हम लोग त्वरित उसमें जो भी किसानों की जो राहत राशि होगी हम लोग देंगे।
फसल लेके भी आए, बर्बाद फसल लेके फोटोग्राफ।
खंडवा से शेख रहीम की रिपोर्ट।